हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप? आप सभी का आपके अपने YouTube channel more creative पर स्वागत है। आइए जाने देश तथा प्रदेश के किसानों के लिए दो बड़े अपडेट। केंद्र सरकार की योजना। केंद्र सरकार ने खरीफ की लगभग चौदह फसलों का समर्थन मूल्य बढ़ा दिया है। समर्थन मूल्य अर्थात एमएसपी। किसानों को इसकी ज़्यादा उम्मीद थी और पाँच जुलाई को इस बजट में वह ऐलान कर देंगे, लेकिन उसके पहले ही सरकार ने इस पर मुहर लगा दी है। वहीं पर दूसरी बड़ी खबर, गोबरधन योजना। गांव में जो भी पशु होते हैं उसका जो गोबर होता है उसके लिए भी सरकार पूरी अलर्ट है और उन्होंने यह योजना बनाई है, लेकिन अभी तक किसानों के ध्यान में यह योजना नहीं आई है। इसलिए सरकार ने अब 2019-20 में इस योजना को पूरी तरह गांव में फैलाने का प्लान बनाया है। मोदी सरकार किसानों के लिए बहुत कुछ करने जा रही है और 5 जुलाई अर्थात कल इस बजट में इनका पूरा प्रारूप दिया जाएगा। अभी संसद सत्र चल रहा है फिलहाल, आप चाहे तो संसद सत्र में देख सकते हैं, लोकसभा टीवी पर आता है। यदि आप नहीं देखते हो तो वीडियो के माध्यम से मैं आपको सारी चीज़ बताते रहूँगा, आप चैनल से बने रहें। चार जुलाई 2019 का अपडेट है। देश के किसानों के लिए आई नई सौगात, बहुत खुशखबरी है जिसका हम इंतजार कर रहे थे। चलिए देखते हैं खबर पूरी विस्तार से। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो YouTube channel more creative को Subscribe कर लें तथा बेल आइकन पे क्लिक कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास शीघ्रता से पहुंचे। मोदी सरकार ने बढ़ाई खरीफ की लगभग चौदह फसलों की एमएसपी, करोड़ों किसानों को होगा फायदा। खरीफ मतलब अभी की जो फसलें होती है उनकी एमएसपी बढ़ाई है। रबी मतलब जो गर्मी में पैदा होती है वो फसलें रबी की कहलाती है। नई दिल्ली, मोदी सरकार टू ने बुधवार को चौदह खरीफ फसलों का न्यूनतम खरीद मूल्य बढ़ाने का फैसला लिया है। मोदी सरकार के इस फैसले से देश के करोड़ों किसानों की आर्थिक स्थिति बेहतर होगी। केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण मंत्री कौर बादल ने ट्वीट कर बताया कि धान की एमएसपी पैंसठ रुपये प्रति क्विंटल और कपास की एमएसपी एक सौ पाँच रुपये प्रति क्विंटल बढ़ाई गई है। हरसिमरत कौर बादल ने अपने ट्वीट में लिखा, मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को धन्यवाद देती हूं जिन्होंने किसानों से वादा निभाते हुए और कृषि संकट से निपटने के लिए धान की एमएसपी में पैंसठ रुपये और कपास की एमएसपी में एक सौ पाँच रुपये प्रति क्विंटल की बढ़ोतरी की है। यह फैसला लागत पर पचास प्रतिशत लाभ सुनिश्चित करने के लिए एनडीए के संकल्प के अनुरूप है। इस बढ़ोतरी से दो हज़ार बाईस तक कृषि आय को दोगुना करने के पीएम के लक्ष्य को पूरा करने में मदद मिलेगी। बहुत अच्छी बात है। केंद्रीय कैबिनेट ने जिन चौदह खरीफ की फसलों की एमएसपी बढ़ाने की घोषणा की है, उनमें से लगभग धान, कपास, अरहर दाल, तिल, उड़द दाल, सूरजमुखी और सोयाबीन शामिल है। सूत्रों के अनुसार सोयाबीन की कीमत में तीन सौ ग्यारह रुपये प्रति क्विंटल, सूरजमुखी की कीमत दो सौ बासठ रुपये प्रति क्विंटल की दर से बढ़ा है। तुअर दाल की कीमत में एक सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल और उड़द दाल में सौ रुपये प्रति क्विंटल की बढ़ोतरी हुई है। वहीं पर तिल की हम बात करें तो तिल की कीमत में दो सौ छत्तीस रुपये प्रति क्विंटल की बढ़ोतरी की गई है। नरेंद्र मोदी सरकार ने किसानों को तोहफा दिया है। तीन जुलाई 2019 को यह अपडेट आया है। सरकार ने मुख्य खरीफ फसल धान का न्यूनतम समर्थन मूल्य 2019-20 के लिए 3.7 फीसदी बढ़ाकर अठारह सौ पंद्रह रुपये प्रति क्विंटल कर दिया। अब देश में जहां पर भी धान की खेती होती है, जिन राज्य में भी धान की फसल होती है, वहां पर सरकार अठारह सौ पंद्रह रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से धान को खरीदेगी। लेकिन छत्तीसगढ़ एक ऐसा राज्य है, वहां पर धान पच्चीस सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से खरीदा जाता है। यह तो केंद्र सरकार का है अठारह सौ पंद्रह रुपया, लेकिन अगर राज्य सरकार उसमें बोनस दे तो किसानों का धान और ज़्यादा कीमत में जा सकता है। कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर, जो मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं, बुधवार को उन्होंने यह जानकारी दी। दो सौ तिरपन रुपये बढ़ा रागी का समर्थन मूल्य। रागी भी एक फसल होती है। धान के एमएसपी में पैंसठ रुपये प्रति क्विंटल, ज्वार में एक सौ बीस रुपये प्रति क्विंटल और रागी के एमएसपी में अर्थात समर्थन मूल्य में दो सौ तिरपन रुपये प्रति क्विंटल की बढ़ोतरी की गई है। न्यूनतम समर्थन मूल्य वह कीमत है जो केंद्र किसानों को उनकी उपज का भुगतान करने की गारंटी देता है। तो बहुत अच्छी बात है, इसमें सारी फसलें समाहित नहीं है क्योंकि संसद सत्र चल रहा है, इसलिए सरकार ने और कुछ बाकी फसलों को बताया नहीं है, लेकिन वह कल इन सभी फसलों का रेट बता देंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में मंत्रिमंडल की आर्थिक मामलों की समिति की बैठक में यह निर्णय किया गया। मंत्री ने आगे कहा कि 2019-20 के लिए तुअर, मूंग और उड़द दालों के न्यूनतम समर्थन मूल्य भी क्रमशः दो सौ पंद्रह रुपये, पचहत्तर रुपये और सौ रुपये बढ़ाए गए हैं। तीन सौ ग्यारह रुपये बढ़ा सोयाबीन का मूल्य। इसके अलावा मूंगफली दो सौ रुपये प्रति क्विंटल, सोयाबीन में तीन सौ ग्यारह रुपये प्रति क्विंटल की बढ़ोतरी की गई है। साथ ही मध्यम कपास का एमएसपी एक सौ पाँच रुपये प्रति क्विंटल और लंबे कपास का समर्थन मूल्य सौ रुपये प्रति क्विंटल बढ़ाया गया है। सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा कि मंत्रिमंडल ने समर्थन मूल्य को मंजूरी दे दी है, लेकिन संसद सत्र चालू होने के कारण उन्होंने इसके बारे में और ज़्यादा ब्यौरा नहीं दिया। तो जितनी फसलें हैं वो अभी चौदह से कम हैं। कल तक पूरी फसलों का ब्यौरा आपके पास आ जाएगा। अभी लगभग सात से आठ फसलों के बारे में जानकारी आई है और बाकी जो फसलें बची हैं उनके बारे में भी कल तक आपके पास जानकारी आ जाएगी। अब हम देखेंगे गोबरधन योजना। गोबरधन योजना जाने क्या है, यह योजना ग्रामीण इसका कैसे लाभ उठा सकते हैं। तीन जुलाई 2019 को यह अपडेट आया है और सभी के घरों में ग्रामीण क्षेत्र में गोबर होता है, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्र में पालतू जानवर जनता अक्सर पालती है। सरकार ने गांव में रहने वालों की आमदनी बढ़ाने और बायोगैस की बिक्री बढ़ाने के लिए गोबरधन योजना की शुरुआत की है। इस योजना में देश से कई लोगों को रोजगार मिलेगा। इस योजना का मकसद गांव को स्वच्छ बनाना और पशुओं के गोबर का सही इस्तेमाल कर बायोगैस और खाद बनाना है, जिससे किसानों को खाद के लिए बाहर न जाना पड़े। नई दिल्ली, केंद्र सरकार ने ग्रामीणों के जीवन शैली को बेहतर बनाने के लिए कई योजनाओं की शुरुआत की है। इन्हीं योजनाओं में से एक योजना है galvanising organic bio agro resources, अर्थात गोबर यानी गोबरधन योजना। पिछले साल 2018 में फरवरी में पेश किए गए वित्तीय बजट 2018-19 के दौरान यह योजना आई थी और तत्कालीन वित्त मंत्री अरुण जेटली ने गांव के ढांचों को बदलने और उनके विकास के लिए इस योजना की घोषणा की थी। गोबरधन योजना को स्वच्छ भारत मिशन अर्थात ग्रामीण क्षेत्र को स्वच्छ बनाने के लिए इसे शुरू किया गया था। गोबरधन योजना के तहत ग्रामीणों के रहन सहन सुधारने के साथ गांव में खुले में होने वाले शौच पर भी काबू पाया जा सकता था, जिसका फायदा ग्रामीणों को मिलेगा और मिल भी रहा है। केंद्रीय पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री उमा भारती और हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने हरियाणा के करनाल में राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान से 1 मई 2018 को गोबरधन योजना की शुरुआत की थी। गोबरधन योजना के तहत गांव में ठोस कचरे और पशुओं के गोबर, रसोई घर के कचरे और अन्य जैविक कचरे की मदद से बायोगैस बनाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। गोबरधन योजना के सुचारू व्यवस्था के लिए एक ऑनलाइन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म भी बनाया जाएगा, जो किसानों को खरीदारों से कनेक्ट करेगा, ताकि किसानों को गोबर और एग्रीकल्चर वेस्ट का सही दाम मिल सके। मतलब आपके घरों से गोबर उठाया जाएगा और आपको उसका दाम मिलेगा। ऐसे कर, काम करेगी गोबरधन योजना। गोबरधन योजना को सुचारू रूप से चलाने के लिए ऑनलाइन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म भी बनाया गया है। यह ऑनलाइन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म किसानों को खरीदारों से जोड़ने का काम करेगा, जिससे किसानों को गोबर और जैविक कूड़े का सही दाम मिल सके। साल 2018-19 में गोबर धन योजना के तहत 115 जिलों का चुनाव हुआ था, जहां पर सरकार विकास करेगी। सरकार इन जिलों के गांवों को इंफ्रास्ट्रक्चर, शिक्षा, बिजली, सिंचाई जैसी सुविधाओं को भी दुरुस्त करेगी और उन्हें बेहतर बनाएगी। प्रत्येक जिले में एक क्लस्टर का निर्माण किया जाएगा। सरकार का मकसद है कि किसान खुद ही अपनी खाद को बना सके और अपनी कृषि प्रणाली को मजबूत बना सके। गोबरधन योजना में जैविक कूड़े का इस्तेमाल कर खाद और अन्य चीज़ों का उत्पादन किया जाएगा। गोबरधन योजना के अंतर्गत पशुओं के मल, मूत्र और खेतों में होने वाले कूड़े को कंपोस्ट, बायोगैस और बायो एनर्जी में बदला जाएगा। अभी सरकार ने 2018-19 के लिए 115 जिलों को आ, कवर किया है, लेकिन देश में बहुत सारे ज़िले हैं, धीरे धीरे यह सभी ज़िलों में हो जाएगा। आपको बता दें कि किसान की आय पूरी तरह फसल की पैदावार पर निर्भर करती है, इसलिए यह योजना किसानों की आय बढ़ाने में काफ़ी हद तक कारगर साबित हो रही है। वर्ष 2012 में की गई 19वीं पशुधन जनगणना के अनुसार भारत में मवेशियों की संख्या लगभग 30 करोड़ है, जिससे देश में प्रतिदिन 30 लाख टन गोबर प्राप्त होता है। सरकार ने इस योजना द्वारा किसानों को आर्थिक सहायता देने के साथ साथ उनको आर्थिक तौर पर आत्मनिर्भर बनाने का लक्ष्य निर्धारित किया है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के मुताबिक गोबर का सही ढंग से अगर इस्तेमाल किया जाए तो करीब 15 लाख लोगों को रोजगार दिया जाएगा। 2012 की जो जनगणना थी उसमें 30 करोड़ पशुधन है, लेकिन अभी अगर जनगणना करें तो इससे ज़्यादा भी पशुधन हो सकते हैं देश में और गोबर की मात्रा भी ज़्यादा हो सकती है और ज़्यादा से ज़्यादा अर्थात 15 लाख से ज़्यादा लोगों को रोज़गार मिल सकता है और गांव में स्वच्छता बढ़ेगी और गोबर और गायों का जो मूत्र है यह बहुत काम आता है, औषधि बनाई जाती है, आप सभी को पता है। इस प्रकार के दो बड़े अपडेट थे देश के किसानों से संबंधित। समर्थन मूल्य बहुत ही अहम खबर थी जो हमको बहुत ज़रूरत है इसकी। फसल का रेट अगर हमको सही मिले तो किसान धनाढ्य हो सकता है और उसका हर चीज़ अगर ख़रीदा जाए, धान का डंठल, पैरा, भूसी, सभी चीज़ों को अगर सरकार खरीद ले तो किसान माला माल हो जाएंगे। गोबर भी खरीदा जा रहा है। तो इस प्रकार से दो बड़े अपडेट थे। यदि आपको अपडेट या जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और इसी प्रकार की खबरों के लिए YouTube channel more creative को रेड बटन दबाकर Subscribe कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको शीघ्रता से मिले। मिलते हैं सर अगले इसी प्रकार आपके काम की खबर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।